Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों लेके आए हैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन और दोस्तों ये रिलेटेड है प्रवक्ता शिक्षा शास्त्र। जी हाँ, पीजीटी एजुकेशन की अगर आपने तैयारी का मन बना लिया है तो दोस्तों एक सीरीज़, एक श्रृंखला की शुरुआत कर रहे हैं और यहाँ से कवर कर रहे हैं प्राचीन भारतीय जो शिक्षा पद्धति थी, जो ऐतिहासिक हमारे यहाँ शिक्षा पद्धति थी, वो दोस्तों किस रूप में विकसित हुई है और अद्यतन उसकी क्या स्थिति है। तो जो भी पीजीटी एजुकेशन में दोस्तों क्वेश्चन बनते हैं सारे के सारे कवर करेंगे। आते हैं दोस्तों पूरे के पूरे एजुकेशनल सिनेरियो पे बातें करेंगे। लेकिन आज जो टॉपिक हम दोस्तों कवर करने जा रहे हैं वो है वैदिक शिक्षा। तो दोस्तों आते हैं वैदिक शिक्षा पे। वैदिक काल में जो शिक्षा थी दोस्तों, प्राचीन भारतीय जो शिक्षा का उदय दोस्तों माना जाता है वो वेद से माना जाता है। अच्छा, वेद शब्द की उत्पत्ति यानी वेद विद धातु से ये निर्मित हुआ है और इसका तात्पर्य ही दोस्तों होता है ज्ञान प्राप्त करना। वैदिक कालीन जो शिक्षा थी दोस्तों, उसमें शिक्षा को मनुष्य का तीसरा नेत्र माना जाता है। यानी आदमी के दो नेत्र हैं, लेकिन ये तो जैविक नेत्र हैं और ये जो शिक्षा है ये जो है तीसरा नेत्र है। शिक्षा व्यक्ति जब प्राप्त करता है तो शिक्षा के आधार पे वो विवेक संगत ढंग से, तर्क संगत ढंग से वो निर्णय लेता है। जीवन से संबंधित जो भी निर्णय है दोस्तों, अगर शिक्षित व्यक्ति है और अशिक्षित व्यक्ति है तो आप उसमें अंतर पाएंगे। तो शिक्षा वाकई व्यक्ति का तीसरा नेत्र है और इसको वैदिक कालीन शिक्षा में ये माना गया है कि शिक्षा मनुष्य का तीसरा नेत्र है। अच्छा, शिक्षा का उद्देश्य केवल दोस्तों पढ़ना नहीं था, वरन मनन, स्मरण और स्वाध्याय द्वारा ज्ञान की प्राप्ति, ये वैदिक कालीन शिक्षा का उद्देश्य था। वैदिक कालीन शिक्षा का उद्देश्य ये माना जाता था कि सा विद्या या विमुक्तये, विद्या वो है, ज्ञान वो है जो हमें मुक्त करता है। अब किस चीज़ से मुक्त करेगा? संसार में जो बाधाएं हैं या सांसारिक वे अवरोध जो जीवन को अवरुद्ध करते हैं, जो जीवन को नैरो करते हैं, संकीर्ण करते हैं, सीमित करते हैं, उनसे मुक्ति मिलेगी हमें। तो शिक्षा का उद्देश्य छात्र को समाज का धार्मिक सदस्य बनाना था।
तो वैदिक कालीन शिक्षा का दोस्तों उद्देश्य है कि सोसाइटी से जो बॉन्ड बन रहा है, उसका जो बॉन्ड का जो आधार हो वो रिलीजियस हो। अगर व्यक्ति का जो समाज से जो ताना बाना है, जो जुड़ाव है दोस्तों, अगर उसमें धार्मिकता है तो सही मामले में व्यक्ति तो की दोस्तों वृद्धि तो होगी ही, व्यक्ति का जीवन तो संवरेगा ही, लेकिन समाज भी उससे लाभान्वित होगा। अब यहाँ बात करते हैं कि जो वैदिक कालीन शिक्षा थी उसमें चरित्र निर्माण पे बहुत ज़्यादा फोकस था। यहाँ बात हुई है कि केवल गायत्री मंत्र का ज्ञान रखने वाला, केवल गायत्री मंत्र का दोस्तों ज्ञान रखने वाला एक चरित्रवान ब्राह्मण संपूर्ण वेदों का ज्ञाता पर चरित्रहीन विद्वान से कहीं अधिक श्रेष्ठ है। कोई व्यक्ति विद्वान हो और पूरे वेदों का उसको नॉलेज हो, अगर उसका कैरेक्टर वीक है, उसकी तुलना में केवल महज गायत्री मंत्र का ज्ञान रखने वाला चरित्रवान ब्राह्मण अधिक श्रेष्ठ है। शिक्षा पूर्णतया सैद्धांतिक और साहित्यिक ही नहीं थी, वरन किसी न किसी शिल्प से संबंधित थी। यानी तत्कालीन समाज में जो भी दोस्तों शिल्प से संबंधित चीज़ें थी, जो भी आर्किटेक्ट था, जो भी व्यवसाय था, उससे उस समय शिक्षा संबंधित थी। आगे चलते हैं। बालक का जो पहला शिक्षक दोस्तों होता है वो माता पिता माना जाता है। तो यहाँ पे जो गुरुकुल या आश्रम में शिक्षक होता था दोस्तों, वो पिता तुल्य था, माँ बाप के समान था। आचार्य उन्हें कहा जाता था जो अच्छे आचरण वाले होते थे, शुद्ध आचरण से युक्त व्यक्ति आचार्य कहलाते थे। और वैदिक गुरु जो होते थे दोस्तों, वो ज्ञानवान तो होते ही थे, ज्ञानार्जन में हमेशा रत भी रहते थे। और गुरु शिष्य संबंध जो हुआ करता था वो माता पिता के समान था, पुत्रवत था। और गुरुकुलों में जो बच्चे रहते थे उनकी सेवा ऐसे जैसे मदर फादर करते हैं वैसे गुरु किया करते थे उनकी। और बालक का मानसिक एवं आध्यात्मिक, देखिए माँ बाप ने तो जैविक शरीर दिया है, लेकिन जो गुरु हुआ करता था संस्कार प्रधान, इतनी ज़्यादा संस्कार प्रधान शिक्षा थी कि बच्चे का जो मेंटल और जो स्पिरिचुअल दोस्तों ग्रोथ होता है, यानी आप ये मान के चल सकते हैं कि बच्चे का मेंटल और जो स्पिरिचुअल फादर है उसको गुरु को ही दर्जा मिल मिला था। गुरु की महिमा दोस्तों वैदिक कालीन शिक्षा में बहुत थी। बच्चे का मानसिक और आध्यात्मिक उसे पिता कहा जाता था। और जब बच्चा पैदा होता था तो जब पाँच वर्ष का हो जाता था तो चूड़ा कर्म या चौल संस्कार या विद्या आरंभ संस्कार होता था। उसके पश्चात घर में ही उसकी शिक्षा प्रारंभ हो जाती थी। और घर में ये जो शिक्षा चलती थी दोस्तों वो आठ साल, ग्यारह साल और कभी कभी बारह वर्ष तक चलती थी।
और वाकई जो औपचारिक रूप में शिक्षा का प्रारंभ होता था वो उपनयन संस्कार से होता था, विद्या आरंभ का आरंभ होता था। और ब्राह्मण जो होता था, ब्राह्मण जो होता था चतुर्वर्ण की जो संकल्पना थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। यहाँ हम आपको बता दें कि शूद्रों को विद्या अर्जन का अधिकार दोस्तों नहीं था। वैदिक काल में शूद्र जो हुआ करते थे उनको शिक्षा से वंचित रखा गया था। तो ब्राह्मण जो होता था उसका उपनयन संस्कार आठ वर्ष की आयु में होता था, बसंत ऋतु में होता था। और क्षत्रिय ग्यारह वर्ष तक वो ग्रीष्म ऋतु में उसका उपनयन संस्कार होता था। और वैश्य का सबसे अंत में बारह वर्ष की आयु में शरद ऋतु में दोस्तों उपनयन संस्कार होता था। और ब्राह्मण जो होता था वो नर हिरन, नर काले हिरन की मेखला शरीर के ऊपर यानी अधोभाग के नहीं ऊपर के भाग में पहनता था। और क्षत्रिय जो होता था वो ग्यारह साल में उसको स्पॉटेड डियर यानी धब्बेदार जो हिरन होता था वो उसको शरीर पे ऊपर कवर करता था। और वैश्य जो है बकरी की खाल का जो है कपड़ा पहनता था। दोस्तों आगे चलते हैं। गुरुकुल में शिक्षा दी जाती थी। अब गुरुकुल क्या हुआ करते थे? गुरुकुल या आश्रम छोटे छोटे पारिवारिक विद्यालय हुआ करते थे। शिक्षक इन्हें व्यक्तिगत रूप से दोस्तों संचालित करते थे, जो औपचारिक शिक्षा के केंद्र हुआ करते थे। अब इन्हें पैसा कहाँ से मिलेगा? तो पैसा ऐसे मिलता था कि ये बच्चे जो पढ़ते थे वो भिक्षाटन के लिए दोस्तों निकलते थे, समाज में भिक्षा मांगने के लिए जाते थे। और ये बहुत ऐसा नहीं था भीख मांगते थे, वो समाज उन्हें डोनेशन देता था। तो कहीं ना कहीं समाज के प्रति उनके कर्तव्य और कृतज्ञता के भाव से बच्चे जुड़ा करते थे। तो समाज से उन्हें दोस्तों भिक्षाटन मिलता था। और जो बच्चे पढ़ा करते थे वो गुरु दक्षिणा दिया करते थे। उसके अलावा राजा के माध्यम से भी राजकीय सहायता इन गुरुकुलों या आश्रमों को दोस्तों मिलती थी। अब बात करते हैं शिक्षण विधि क्या थी। शिक्षा मुख्य रूप से मौखिक रूप से बच्चों को पढ़ाया जाता था। शिक्षक या गुरु योग्यता के आधार पर बच्चों को बांट देते थे। जब बहुत तेज बच्चा है तो उसको महाप्रज्ञ कहते थे। मिडिल टाइप का बच्चा है, औसत दर्जे का बच्चा है, उसको मध्य प्रज्ञ कहते थे। और जो थोड़ा कम बुद्धि का है अल्पप्रज्ञ कहते थे। अब वहाँ पे जो भी प्रणाली होती थी, प्रश्नोत्तर, व्याख्यान, वाद विवाद, क्रियात्मक विधियों का गुरु प्रयोग करता था। तब छात्र मनन, चिंतन, आत्मानुभूति द्वारा ज्ञान प्राप्त करता था और श्रुति यानी दूसरों से सुनकर भी उसे ज्ञान की प्राप्त होती थी। शिक्षा का उद्देश्य होता था संस्कारों का विकास, आत्मा आत्मा की पवित्रता और व्यक्तित्व का विकास। आगे चलते हैं दोस्तों, तो हम पूरा का पूरा आपको समेकित कर देते हैं। उपनयन संस्कार से शिक्षा का आरंभ होता था। शिक्षक संस्थाएँ जो होती थी वो गुरुओं का अपना अपना घर होता था। औपचारिक शिक्षा आश्रम या गुरुकुल में होती थी। छात्रगण जो होते थे वो सदाचार और योग्यता पर छात्रों का गुरुकुल में प्रवेश होता था। वेशभूषा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य की अलग अलग निर्धारित थी, जैसा भी मैंने आपको बताया। दिनचर्या बच्चों की ये होती थी, जंगल में लकड़ी बिनने जाते थे, तोड़ने जाते थे, भिक्षाटन जाते थे, गाय भी चराया करते थे, कृषि कार्य करते थे, वेदों का अध्ययन करते थे। और उनका जो पाठ्यक्रम दोस्तों था वो इतिहास था, ज्योतिष था, वेदों के अध्ययन के अलावा दोस्तों ये था, इतिहास था, ज्योतिष था, गणित था, जीव विज्ञान था, वनस्पति विज्ञान था, चिकित्सा विज्ञान था, भूगर्भ विद्या थी, तर्कशास्त्र था, शिक्षा का माध्यम दोस्तों देववाणी, अमृतवाणी, संस्कृत थी और परीक्षा प्रणाली नहीं थी। वाकई गुरु सतत एवं संचयी मूल्यांकन, सतत और व्यापक मूल्यांकन प्राइमरी एजुकेशन में बात होती है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन ये हमारे वैदिक काल का ही then है। तो सतत व संचयी मूल्यांकन होता था। गुरु कोई नई चीज़ शुरुआत करने से पहले ही जो बच्चों को कल बताया था उसके बारे में पूछ लेता था और जितना नॉलेज उसने बच्चों को दिया है पूरा का पूरा पूछ लेता था। अध्यापक द्वारा औपचारिक परीक्षा का प्रावधान दोस्तों नहीं था। समावर्तन यानी शिक्षा की समाप्ति होती थी। दंड व्यवस्था बिल्कुल नहीं थी और तक्षशिला, काशी, कांची, प्रयाग उस समय शिक्षा के प्रमुख केंद्र थे। नारियों को भी शिक्षा दी जाती थी, उनके घरों पे ही शिक्षा दी जाती थी या उनके कुलगुरु उनको शिक्षित करते थे। तो उस प्रकार से अपाला, घोषा, गार्गी, मैत्रेयी ऐसी जो है विदुषी नारियां उस समय थी। गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने तक उन्हें शिक्षा दोस्तों दी जाती थी। तो दोस्तों ये रही वैदिक कालीन शिक्षा। जल्द ही एक नया वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होंगे बौद्धकालीन शिक्षा। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना और इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर करना। लेकिन दोस्तों अगर आप मॉडल स्कूल राजगढ़ के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी सब्सक्राइब का बटन प्रेस करेंगे बराबर से एक बेल आइकन आएगा, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.